Hello guys and welcome back to my YouTube channel again. तो आज आप सभी लोगों का वापस से मैं अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इस वाले वीडियो को डेफिनेटली पसंद करने वाले हो। तो जल्दी से जल्दी जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। फिलहाल के लिए आज तो हमको एक चीज़ करनी है, वो ये है कि हमको डायमंड की लेगिंग्स बनानी है ताकि हमें जो है फायर प्रोटेक्शन मिल जाए सबसे ज़्यादा, ठीक है। उसके लिए हमको ज़रूरत है कुछ डायमंड्स की और एक क्राफ्ट टेबल की। तो डायमंड्स तो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। पिछले एपिसोड में मैंने आपको दिखाया था कि करीब 19 डायमंड्स और इकट्ठे कर लिए थे हम लोगों ने। तो मेरे पास अभी है ना 64 प्लस 8 डायमंड्स अभी भी है इन्वेंट्री में। तो चलते हैं और जल्दी से जल्दी जो है हम अपने लिए एक मतलब क्या बोलते हैं उसको, लेगिंग्स बना लेते हैं। उससे आपको जो है फायर प्रोटेक्शन मिल जाएगी। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो गाइस सब्सक्राइब ज़रूर दबा देना, याद से कर देना, क्योंकि आप लोगों को मेरे तरफ से ऐसे ही कंटेंट मिलते रहेंगे minecraft के ऊपर भी और भी बहुत सारे गेमिंग वीडियोस है, मैं ट्राई करूंगा अगर आप लोग कहते हो तो, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जो है इसको बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हम लोगों को चाहिए कुछ डायमंड्स। ओके, इसको हम लोग अपने इन्वेंट्री में ले लेते हैं एंड then इसको एन्चेंट भी करना है और थर्टी लेवल होना ज़रूरी है और लेपिस लेजुली होना भी ज़रूरी है आपके पास इसके लिए। ले लेते हैं हम अपनी इन्वेंट्री में और चलते हैं हम अपने लाइब्रेरी में, ठीक है। इसको लाइब्रेरी तो प्रॉपर नहीं बोल सकता, बस आप ये मान के चलिए कि इन सारी किताबों से जो है इस एन्चेंटिंग टेबल को थोड़ी शक्ति मिल जाती है और इससे हम जो है बहुत ही बहुत ही ख़तरनाक लेवल के एन्चेंट कर सकते हैं। इससे ही तो मैंने फॉर्च्यून थ्री बनाया था अपने लिए और उसी फॉर्च्यून थ्री से मैं एक से तीन या एक से दो डायमंड्स रैंडमली कलेक्ट कर सकता हूँ, तो वो आपको देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री लेवल पे क्लिक कर लेना है और ये आपका हो गया है और एन्चेंटिंग आपकी पूरी हो गई है और इसको आपको इक्विप कर लेना है, इससे ज़्यादा आपको और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो इक्विप कर लीजिए आप अपने पास और आपके पास बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक पावर आ जाएगी इसके थ्रू, ठीक है। पावर नहीं कह सकता, एक तरह से प्रोटेक्शन आपके पास फुल हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से हम लोगों ने प्रोटेक्शन लगा दिया है यहाँ पे। तो पूरी मतलब हेलमेट, चेस्ट प्लेट और ये तैयार है हमारे पास। बस एक बूट्स हमारा रह रहा है, वो मैं आने वाले एपिसोड में पूरा कर लूँगा। देन हम लोगों को कुछ स्ट्रिंग्स चाहिए ताकि बो बना सकूँ एंड uh, अगर इन्फिनिटी मिलता है मुझे तो मैं इनफाइनाइट टाइम्स बोज चला सकता हूँ और zombies के साथ लड़ सकता हूँ। तो एक बहुत ही ख़तरनाक सी चीज़ बन जाएगी आगे। मैं बस zombies से लड़ने के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहा हूँ, आप ये ज़रूर ध्यान रख लेना, ठीक है। और आगे चलते हैं हम, ठीक है।
आगे हम लोगों को कुछ स्वॉर्ड भी बनाने हैं। हाँ डायमंड स्वॉर्ड भी तो बनाना है और इसको एन्चेंट भी कर देना है, वो बाद की बात है। बाकी मुझे बो बनाना है, देन हाँ स्वॉर्ड भी बनाना है। दोनों चीज़ें हम लोगों के हम लोगों को बराबर तरीके से ज़रूरी है। और चलिए फिर जल्दी से जल्दी चलते हैं आगे की तरफ। देन क्या करना होगा वो तो आप ही जानते हो, ठीक है। हाँ यहाँ पे चलो और, और बस यहाँ पे आप ऐसे कर दो, हो गया। और कुछ नहीं करना आपको, इससे ज़्यादा आप लोगों को सोचना ही नहीं है, ठीक है। इससे क्या होता है पता है, इससे आप लोगों की लेवल्स बढ़ती है। लेवल्स बढ़ेंगी तो आप एन्चेंट कर पाओगे। लेपिस लज़ूली खाली तभी काम करती है जब ये जो आप नीचे आप देख रहे हो, जो अभी 28 लेवल पे और धीरे धीरे बढ़ रहा है, ये जब 30 लेवल पे पहुंच जाता है तभी आपकी लेपिस लज़ूली काम करती है और आप अपने इक्विपमेंट्स को थर्ड लेवल पर एन्चेंट कर सकते हैं, यानी कि वो सुपर प्रोटेक्टिव हो जाएंगी। या फिर आपके जो स्वॉर्ड है वो एक, मतलब मैं कहूँ एक सुपर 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 पावर आ जाएगी स्वॉर्ड के अंदर, एक तरह से मैं कह सकता हूँ। जैसे कि मैंने अपने पिकैक्स को जो है एन्चेंट किया था और उसको एन्चेंट करने के बाद जो है उसमें ऐसी शक्ति आ जाती है, ऐसी एक पावर आ जाती है जिसके थ्रू आप जो है एक डायमंड को तीन डायमंड्स में बदल सकते हो और जो है अपने मेहनत को थोड़ा सा कम कर सकते हो। मतलब कि कम समय में आप मैक्सिमम डायमंड्स इकट्ठे कर सकते हो, या फिर कम समय में जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा रेड स्टोन या आयरन या जो भी कुछ चीज़ें हैं आप सबसे ज़्यादा अपने पास कलेक्ट कर सकते हो। तो वो चीज़ हो जाती है एक। तो ठीक है, चलिए फिर आगे चलते हैं और देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए जो है ऐसे ही कर कर के आपको अपने लेवल्स बढ़ाने हैं। और मैं आप लोगों से एक चीज़ और कह देता हूँ कि अगर आप मेरे तरफ से और भी नए नए गेम प्लेस चाहते हो तो आप आप लोग डेफिनेटली मुझे बताइए, मैं खेलना स्टार्ट कर दूंगा और उसको आप लोगों के सामने ज़रूर से प्रेजेंट करूंगा, प्रस्तुत करूंगा और देखते हैं कि आगे क्या हो सकता है, ठीक है। सो गाइस बस आज के लिए यहीं तक था और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को ये वाली वीडियो डेफिनेटली पसंद आई होगी। तो गाइस मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, जल्दी बाय।